आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरुपा प्रदेश के कई इलाकों में लोग शादी के बंधन में बनते नजर आए हैं संख्या के लिहाज से प्रदेश पे ये बड़ा रिकॉर्ड है हजारों लोगों का जनसमुदाय आज सामोहिक विवासा मारूह का गवाबना चार तस्वीरे आपको इस वक्त हम दिखा रही हैं पुलंचहर, सहारनपूर, फटैपूर और संभल जहां पर आज लोगों का हुजूम देखने को मिला मौका था मुख्यमंदरी की तरफ से चलाई जा रही योजना सामोहिक विवाह योजना का जिसके तहट आज तमाम जोड़े विवाह के सूत्र में बढ़े सबसे पहले तो यहां पर आज मालिय मुख्यमंदरी सामोहिक विवाह योजना के अंतरगर लगबग हमारे 500 से उपर विवाह हुए हैं संख्या तो अभी हम लोग जब किंती करेंगे तब भी पता चल पाएगी लेकिन 500 से जादा जोड़े का विवाह संपन हुआ है लगबग 100 जोड़े यहां पर निकाह करें बाकी सारे हिंदू रीति लिवाह से होने वाले जोड़ों की शादिया हुए है और समाज के लिए तो यह यह मुख्यमंदरी की दौरा चलाई यह योजना जो है और मानि मुख्यमंदरी जी की जो यह योजना है सामुविग भाय योजना उसमें हम लोगों ने पूरे सम्मान के साथ इस कारिकरम का आयोजन किया है और सभी को हम लोगों ने आम अंत्रित किया समाज के जो भी विशिश्च लोग हैं वो लोगी गिप्ट ले करके आए हैं और इस अफ़र पर हम लोगों ने जितने भी नए जोड़े हैं उन सब को सोचता का भी संदेज दिया है और उनको सपद दिलाई है कि हम सोचता में भागीदार बन करके सहरनपुर को नंबर बन बनाएंगे और उनसे मैंने अपील की है कि जो भी योजना सरकार की चल रही है हर योजना को उनको जानकारी दी गई है वो जिस योजना में भी लाब लेना चाहते हैं वो आविधन करें और उस योजना का लाब लें और अपने आर्थिक जीवन अपनी आर्थिक उन्नती जरूर करें यह जो सरकार की जो भी योजनाइं हैं, उसी योजना का यही एक उद्देश है कि लोग आर्थिक रूफ से मजबूत बने, जो समाज के जो कमजोर लोग हैं, उनको इस योजना का लाब मिले और इस योजना से लाब हानित हो करके वो अपने को मजबूत रखें जिससे हमारा प्रदेश मजबूत होगा, हमारा देश मजबूत होगा. इन लोग को जो भी साधी में जितनी समागरी के जिरोत होती है, सल्टार के माध्यां के दी गई है, और इस पुरे सामुईक जो जिवाय योजना है, इसके अंदर के आप जियासा देख रहे होगे, बहुत ही सुन्दर और बहुत ही पावन समा बना हुआ है, इद्रिस बना हु वैसिदात नगर के डुमरिया गंच में मंगल भवन का लोकारपन हुआ, इस मौके पर लगभग चार करोड की लागत से बने विवाह भवन में मोखेमंत्री सामोहिक विवाह का भी आयोजन किया गया, इस मौके पर सांसा जगदमविका पाल विधायक रागवेंद विवाह भवन तक खुद गाड़ी चलाते हुए बरात लेकर वो पहुचे हुए थे, इस दौराण 121 जोड़ों के शादे कराई गई, सांसा जगदमविका पाल ने कहा कि सपा बसपा और कॉग्रेस पार्टी नमबर दू की लड़ाई के लिए आपस में ही लड़ रही है, भाजपा की किसी से भी लड़ाई नहीं है, इस बार भाजपा फिर से 300 से अधिक सीटे जीत कर एक बार फिर से सरकार बनाएगी। कौन नमबर दो हो, बसपा नमबर दो होगी, कि कॉंग्रेस नमबर दो होगी, कि सपा नमबर दो होगी, कि उबहती नमबर दो होगी, वो तै करे कि कौन नमबर दो होगा, कौन नमबर तीन होगा, कौन नमबर चार होगा, भारती जन्ता पार्टी की किसी से लड़ाई है, औ और इस बार भी आप देखिएगा कि उत्तविदेश में तीन सो सीट के पार होगी और फिर से योगी जी के नित्विट में एक बहुमत की सरकार होगी के हमारी तो सारी तैयारी है जितने भी धार्मिक अस्थल हैं और जिस पे भी मुगल आक्रांताओं के द्वारा खमला किया गया घपजय क अफ्मानिक किया गया वारी बारी से तैयारी है रामबंदिर का निर्माण बहुत भंवत्विता पूर्वा का देख रहे हैं कासी विस्तोनात्य कारीडूर का लोकार पर तेरा तारीप को होने जा रहा है और आने वाले वर्टों में हम तहिरा की तैयारली पर आज से जूटेंगे और ऐसे कोई भी धर्मीकस्तल हों जो इंब है दार्मिक अस्तनों का जिन्लो धार, दार्मिक अस्तनों को कलंक से मुत्टी का काम, यह अगर कोई कर सकता है तो भारती जंता पाल्टी ही कर सकती है मैं बल्या के रस्ता इस्थानिया डांक बंगले बीजेपी में पूर्व मंत्री और सांसद हरी नारेंड राजपर ने ओम प्रकाश राजपर पर बयान दिया अब उनका ये विवादित बयान जमकर वाइरल हो रहा है, पूर्वसांसद हरी नारेन ने कहा कि राजबर वोटों में ब्लाक मेलिन करते हैं, इसलिए जनता ऐसे लोगों पकाब भी साथ नहीं देने वाली बियार जाते से बिलांग करते हैं, और इनका कैरियर एक गुणोव नाच, जो देहतों में गुणोव नाच होता है, उससे जोकर की सुरुआती है, गुणोव नाच में जोकर थे, उसके बाद हो कहते हैं कि हम टेम्पू चला आए, उसके बाद इन्होंने मुकतारन सारी के गे कानून के नजुरों में आ जाएगा उन्होंने एक भासवा पाल्टी बनाए और राणीत की छेत्र में अपना प्रचार प्रसार करने लगे आप पाल्टीयों से ताल मेल करके जैसे 2017 में बीजेपी से भाजपास से ताल मेल किये और आठ सीट प्राप्त किये दो सीटों पर बा कि यहां 10-15 वर्सों से पूरे राजभरों को बलायक मेल करते हैं। पूरे रामपूर पहुचकर हम अपने आपको गौर्वानवित महसूस कर रही हैं। वह आपको बता दे कि प्रधानवंत्री ने 9802 करोड की परियोजना के शुरुवात की और 9 जिलों में फैलने वाले इस जल से किसानों की भूमी सिंचियत होने की बात भी कही। यूपी की राजपा स्रिमतियान जिवें। यूपी के पुर्जावान कर्मट लोग प्रियमुख मंत्री योगी आधित्यना जी उपमुख मंत्री स्रिमान केश्व प्रसाद मौर्याजी केंद्रिय मंत्री गजेजरसी सेखावत कौशल किशोर्दी राज्य सरकार्मय मंत्री महेंद्रसी लमापती शास्त्री मुकुट बिहारी बर्मा ब्रदेश पाठत आशुतोस चन्नाद बल्देव ओलाग जी पल्टुराम जी मन पर उपस्तित सभी संसत के मेरे साथी गण्ड सभी आधरी विधायक गण्ड जिला पंचायतों के सुद्ध से और मेरे प्यारे भाई और बहनों राष्ट्रिय लोक अदालत के विशे पर नयाधीश अश्विनी कुमार त्रपाची ने जवानकारी दियो और नयाधीश ने कहा कि सुले समझोतों के अधार पर वादों का निस्तारण करने के लिए ग्यारा दिसमबर को राष्ट्रिय लोक अदालत का आयोजन हुआ है आगे उन्होंने बताया कि राष्ट्रिय लोक अदालत का संचिप तो घाटरन ग्यारा दिसमबर को नयाधीश ने बताया कि वो राष्ट्रिय लोक अदालत में निस्तारण होते हैं उसमें दोन उपक्ष लोग अधालत के बादा का इवजन 11 दिस्टमर को पूरे जन्पत में और सभी तहषीर इस्तर पर किया जा रहा है और राश्ट्री लोक अधालत में शुल्स अम्षते की अधार मुगादमिन इस्तायित किया जाना है इसी आशह से आप लोगों से आजबारता की जा रहे हैं कि आप लोग जनता की बीच में मीडिया, एलेक्ट्रोनिक मीडिया के माध्यम से इसका परचार परसार करें जिस्से की ज़्यादा संख्या में लोग अधालप में वादों का निस्ताराण किया जा सके। जनता को ये पता चल सके वादकारियों को पता चले कि सुरत सम्झोते के आधार पर वादों का निस्तार रही हैं और जान माल की धंकी देने के साथ ही मुकदमे में सुलह का भी दबाब बना रही है आगे उन्होंने आरोप लगाते हुए ये भी कहा कि पुलिस प्रभाव और कई मामलों को लेकर लिपा पोती करती हुए इस वक्त दिखाई दे रही है इस दोरान परिशुराम सेना के प्रदेश महामंत्वी प्रशवान्त पांजे ने कहा कि इस दबंग सपानेदा के खिलाफ हम लोगों ने कई बार शिकायत की है लेकिन पुलिस और जिला परसाशन ने इस पूरे मामले में कोई भी कारवाई नहीं की इसी के साथ पेड़ित कार्यकरता ने ये भी कहा कि अगर हमारी परिश्वानी नहीं दूर होगी तो आने वाले दिनों में हम लोग अंशन करेंगे यह देखिए हम लोग ब्रामर समाज की राणित करते हैं और तमान समय में एक जमीन को विबाद को लेके यह हमारे मित्र हैं और इनकी जमीन जो है पिछले 10-15 सालों से एक समाजवादी पार्टी के पूरो विधान सभा द्यच्च हरिबन से यादो उन्होंने फरजी तरीके से इनकी जमीन पर कब्जा कर लिया था सासन पर सासन से बार बार कहने के बावजूद भी कोई कारवाई नहीं हुई मेरा मामला ये है कि एक खजनी विधान सभा के पूरो सची और समाजवादी पार्टी के नेता है हरिबन से आदो उन्होंने मेरी साड़े आठ डिसमिल जमीन दुगना चोराहे पर कब्जा कर लिया है करीब 10-15 वर्षों से उन्होंने कब्जा किया है फरजी 239 भी करा करके अपने पिदा जी के नाम से और मैं अभी इस मामले को ले करके 10 वर्षों से मुकदमा लड़ रहा हूँ और आज के समय में भी मैं कई बार माने नहीं मुख्यमंत्री जी कहां जा चुका हूँ लखीमपूर खीरी के कुम्भी चीने मिल के कासिमपूर गना सेंटर पर तौल लिपिक क्रेशन चंद सिंग की हार्ट अटेक से मौत हो गई थी मिल पर साश्चन ने शब को उनके घर बबोना गाउं को भिजवा दिया जिसे गुसाई परिजनों ने हंगामा शुरू कर दिया अब शब को लेकर गाउं के बाहर लखेंपूर मैंगल गंज मार्ग को जाम करके प्रदर्शन चुरू किया गया और परिवार के भारट पोशन करने के लिए मुआवसे की भी मांग की गई हंगामे की सुचना पर पहुँचे पूर्वसांसद और बीजेपी प्रवक्ता ने स्थानी पर श्वासंद से समझा वुझा कर मामले को शान्त कराने के कोशिश की और जाम को खुलवाया तो वहां से हम जो करीब इस चार बजे हैं सारे चार बजे वहां से हम लेके आये बेसिक सेक्ष्या विभाग प्राइमिरी के पाटशाला में पढ़ने वाले जिले के दो लाख अठानवी हजार चात्राओं के बैंक खाते में ग्यारा सो रुपए प्रदेश सरकार दे रही है या उनके ट्रेस और जूते मूझे के लिए दिया जा रहा है प्रथम चरण में एक लाख बच्चों को इसका लाब दिया जाना है आधार काड और पैंक पास्बुक का नंबर का मिलांडना होने के कारण आ रही समस्याओं का निराकरन करने के लिए बात कही जा रही है स्कूरी बच्चों को मिलने वाले इस सिला पर दियाम ने भी जो अनकारी दी राज्ये सरकार द्वरा जो बैसिक सिख्साविबात के स्कूल्स है उनमें जो छात्र है उनके लिए ड्रेश के लिए जूते-मोजे के लिए 11 रुपे की दंदाशी दी जा रही है और यह सीधे दंदाशी खातों में स्थनांत्रत की जा रही है तो जनपद में पुरी ऐसे जो खातादारक है ये जो बच्चे हैं उनके संख्या 2,98 जार है और उसमें से प्रथम चरण में हमने भी 1,45,000 उन खातों में हमने दंदाशी बेज दी हैं कुछ खातों में टांजेक्शन फेल हुए हैं और उसमें उनका आधार से लिंक नहीं होना या उनका डॉर्मेंट होना उनमें किसी प्रका का टांजेक्शन नहीं होना ये उसमें मुख्य रूप से कारण है प्रताबगर में मुख्य बंद्वी सामोहिक विवाह का आयोजन किया गया लक्षमडपूर ब्लॉक में बड़े दुमदाम और हर्शो लास के साथ ही कारिकरम आयोजित किया गया यहाँ पर आयोजित सामोहिक विवाह में पूरे वैदे के रिती रिवास के साथ 96 जोडों का हिंदू रिती रिवास और तीन जोडों का मुस्लिम रिती रिवास के साथ निकाह करवाया गया लक्ष्माटपूर ब्लॉक की प्रमुक प्रेमलता सिंग ने सभी कन्याओं का कन्यादान किया और सरकार ने नव जोडों को व्यापक जीवन जीने के लिए उपहार में समान भी दिये राइबरेली में सलोन विकास शेत्र के स्वाधीनता का अमरत महुत्सव याथ्यात्रा के साथ भारी संख्या बेच शेत्री ये लोगों ने इसमें भाग लिया है जिसमें रदपर भारत माता की जहां की सजाए हुए गाजे बाजे के साथ हाथों में तेरंगा लिए हजारों की संख्या में लोग दिखाई दिये लोगों ने इस यात्रा को प्रारंब किया। यात्र प्रारंब करने से पहले सरप्रतम स्वरगी यह सीरियस रविब्ड पिन रावत और उनके साथ शहीदों को याद किया गया उनको धाज जली दी गई। इस यात्रा में सलोन के रास्ट्रिय स्वें सिवक संग के नितरतवों में छेत्र की महिलाए और हजारों नव्योकों ने हाथ में जहन डाले कर मादव दास मंदर सलोन सेते रंगा यात्रा की शुरुवात की राइबरेली की बेलगाम पॉलिस पॉजियों को पीच रही है पतादे की भारती है सेना में तैनाथ फॉजी अपने परिवार के साथ खर जा रहा था लेकिन ट्रिपुला चौकी पर तैनाथ दरूगा ने फॉजी के साथ अबदर भाशा का प्रियोग किया अब पॉलिस के इस लिए फॉजी अब भाशा रहा हूं उसके बाद भी जल्दी करने के बद गाली दे दिया मावें के जबकि फैमिली शाथ में है तो मुझे भी अच्छा नहीं लगा अच्छा नहीं लगा पि मैं भी बढ़ा रहा हूं तो उन्हें पकटके मेरा सट पकटके खीच लिया सट पकटके खीच लिया तो मुझे भी कुछ साया तो उसमें आता पाई हूं पार्टी की तरफ से एक प्रेस वारता युजित की गई थी इस प्रेस कांफरेंस में पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष श्री हरी भाई पाटेल मौजूद रहे और उन्होंने का युजान कारिया थी हरी भाई पाटेल ने बताए कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो हमारी पार्टी पिछडों के विकास के लिए काम करेगी इन्ही सारे मुद्दों को लेकर हमारे समवादाता ने रास्ट्री अध्यक्ष हरी भाई पाटेल से खास बात चीत की यह कहा जाता है कि मैं पिछले वर्गों को मसिया हूं और पिछले वर्गों के हम नेता हैं अखले सियादो जी कहते हैं कि हम इस देश में हमारी सरकार आएगी तो हम 200 बर्ख्विट उंची मूर्ती परसुराम की बनाएंगे परसुराम किसके लिए जाने जाते हैं सत्क्रिय के विनास के लिए जाने जाते हैं अखले सियादो जी को क्या हो गया है को सवको दिवालिया पन हो आगया है को यह कहते हैं कि सर्दा ब्रलभभाई पढ़ेल और मुहमद अली जिन्ना एक स्कूल में पढ़े थे और वो बराबर के नेता थे मैं देश के सात्कियों के साथ जन्ता पार्टी पे जहां उनके वास्थी अध्यक्त हरी भाई पटेल जी हैं तो उनसे हम जानते हैं कि आगामी चुनाओं को लेकर उनकी क्या तैयारी है और कि सोच को लेकर वह उत्तर प्रदेश आगामी चुनाओं में उत्रेंगे हम जन्ता पार्टी इंडिया उत्तर प्रदेश के चार सो तीन विधान सवाशीटों में उत्रेगी और साधारबादी अंबेटकर वादी समिधानवादी सोच यानि इस विचारधारा पर हम उत्तर प्रदेश के जन्ता के विच में जाएंगे हमारा पहला इसू होगा कि हम जो है रोजगार के उठाएंगे सिक्षा को उठाएंगे महिला उत्पिलन को उठाएंगे और सराब बंदी को उठाएंगे और नेक्स मुद्दा है हम इतिहास को उठाएंगे इतिहास में जैसे सदाबल्लब भाई पटिल का जीला बनाएंगे सदाबल्लब भाई पटिल की और इसके साथ साथ जो हम विरोत करेंगे उसमें परसुराम की मंदिर का विरोत करेंगे अखिले सियादो द्वारा कहे गए जिन्ना और सदार पठल की विचार धारा को जमान बताना या उनके बराबर किकत का नेता बनाना इसको भी हम एक्सपोज करेंगे और अखिले स्यादो जी को चाहिए कि जल्द से जल्द इस सवाल पर मीडिया के सामने आ करके देश की जनता के से माफी मांग लें अच्छा ये बताइए नरेंद मोदी जी ने सर्दाव पतेल की दुनिया की सबसे बड़ी पत्मा बनाई हूँ उस पर आप क्या कहेंगे नरेंद मोदी जी चुकि आरिसस पर सदा बललब भाव पतेल ने चार फरविली निइसचकोbles कोबेर लगाया था वह मोदी की विचार धारा हैं आरेसस की विचार धारा है लोकिन आरेसस एक ऐसा संगठन है जिसका जन्मत किर होने सदार पठेल के नाम पर नहीं रखा है और मैं प्रतिएक वर्स 31 अक्टूबर को 2009 से सदा बल्लब भाय पठेल की जनम भूमी गुजरात के नडियात जाता हूं जो खेड़ा जिला का मुख्याला है वहां जाता हूं और उनके जनम भूमी पर आज तक नरेद मोधी वहां मुख सरदार में हैं और कांग्रेस में भी भूपेज भगेल 36 गड़ में हैं लेकिन सरदार लोग सरदारवादी तो कहते है क्योंकि सरदार के दिल्सिय C הכ नहीं कर रही है और आम जनता पाइट इंडिया प्रोवीची है साब मतलब आपके मताबित OBC के बेटर्मेंट के लिए आपकी पार्टी काम करेंगी जी एकदम राइट मैं OBC एजन्डे पर हूं और पुले भारत का OBC सबसे है बड़ा जन्डा है इसे बड़ा कोई राज की तारीक में जन्डा नहीं है मैं तो support करता है तो थो करता हूं मैं जाती वादी नहीं हूं सरदार बललाब भाईपले जाती बादी नहीं थे लेकिं सरदा बललाब भाईपले राश्ट बादी थे और सब को सबकूचा हिस्सा देने के पक्षधर थे तो मैं अपना हिस्सा लेना चाहता हूं 22% मैं लेकर रहूंगा अब इस सवाल पर आज की ताइक में सपा बसपा करेंगे अच्छा आप हम यह बताएं कि आगामी चुनाओं में महज कुछ महीने बचे हैं तो क्या आपकी पार्टी किसी पार्टी के साथ गड़बंदन कर सकती है या संपर्क में है बात कुछ बनी है या सी कुछ नहीं हम केवल सरदारबादी विचारधारा मानने वाले डाक्टर अंबेटकर को मानने वाले जो छोटी छोटी राजिंदिक पार्टी हैं उससे संपर्क करती हैं तो मैं उनके सामने सवाल रखता हूं कि यह आप अपना डंडा जंडा फेक करके आते हैं और जिस प्रकार से इ जो अंडुलन था उस प्रकार से और जंडा फिक दी हैं और इस बैनर को विकार करती है तो निससे विकार आ शौगत करेंगे अपने वह करते हुए उन्हें भी ट्रिकट देने का काम करेंगे लेकिन अंदर भी विचार होना चाहिए कि वह प्रोबी सी हो और पिछड़े बर्ग की बात करें और हमारे नारे पर चलें कि पिछड़े बर्गों ने बांधी गाट पिछड़े पावें सो में शाड आम जनता पार्टी इंडिया केथी है कि हमें सो मेंशाड चाहिए सो में शाड चाहिए अच्छा मी बताइए कि आपकी पार्टी में अब तक कितने आवेदन 403 विद्धान सभाव में से कितने आवेदन हो चुके हैं और कितने पे आपने अपने प्रत्यासियों को उतार दिया है, नाम घोशता कर दिया है, हमने अभी तक पूरी तरह से नाम घोशत नहीं किया है, लेकिन लगभग 65 सीटों पर हमने प्रत्यासियों को उतार दिया है, और 200 सीटों पर हमारे पास आवेधन है, 100 से अधिक सीटों और थे पास 3-3-4,000 आवेदन हैं और 403 पर हम पहुंचेंगे 403 पर लड़ेंगे कि अभी आप कौन कौन से छेटर में चुनावी भरवन किये हैं और क्या मांगों को रखे हैं जंदा का क्या मूड लग रहा है क्या रूख है हम सरदार पटेल की एजेंडे पर लखनवू सीतापूर लखिमपूर खीजी बहराइच सरवस्ति संतकबीर नगर गोंडा बहराइच इसके अलामा आपका गोरकपूर महराजगन देवरिया मौ वलिया आजमगर बाराणसी प्रताबगर सुल्तानपूर अंबेटकर नगर फैजाबाद इत्याद जीलों का हमने सघन दवरा किया है और पुर्वांचल में हमारा काम ज्यादा है और पूर्वांचल के लगभग 90% सीटों पर हमारी तहली हो चुकी है तो मेरे साथ इस वक्त थे आम जनता पार्टी के रास्ती अध्यक्ष हरी सिंग पटेल जी जिनका साफ तौर पे कहना है कि हमारी पार्टी सवदाववादी पार्टी है और हम ओबी सियों के लिए उनके बिटर्मेंट के लिए काम करेंगे कैमरा में नीवज के साथ विभान सूप प्राइम टीवी समाजवादी पार्टी के राज़दानी कार्याले में एक प्रेस कॉंफरेंस आयोजित की गई जिसमें सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने जिलाध्यक्षों, महानगर अध्यक्षों, विदान सभा अध्यक्षों की आगामी च्छनाव को लेकर मन्थन्दिय किया इसी कड़ी में अखिलेशनी पत्रकारों से रूबरू होते हुए कहा कि ततकाली सरकार के ओपर गंभीर आरूप लगते आये हैं पर सरकार समाजवादी सरकार के द्वारा किये हुए कामों का ही फीता काट रही है इसलिए समाजवादी पार्टी ने का है कि ये सरकार ऐसी है जो नाम बदलने वाली है रंग बदलने वाली है और फीता लखनो से दिल्ली से कैंची और उद्गाटन हो रहा लगाता है जिलादेकारी ने पैसे नहीं मांगे हो कि बस कहां से लाई जाए कैसे लाई उसके लिए पैसे दिया हो ये सब सरकारी रही है पूरे प्रदेश में अभी तक भार्टी जनता पार्टी जनता की रही नहीं कर पाई है ये सब सरकारी ने लिकाते हैं। उत्तबरेस की जनता जान रही है कि योगी जी जा रहे हैं। लोगों को योगी सरकार नहीं एक योगी सरकार चीए। जो उद्धातन हुए हैं। उनके खातों में भेजना चाहते हैं। बेसिक सक्षा मुख्याले से लेकर विद्यालियों तक कई महिनों से इसकी तैयारिया भी चल रही हैं। और अबिवावकों के अकाउंट नमबर भी स्कूल ले ले लिए हैं। मगर अब तक मात्र 1100 रुपया ही अबिवावक के अकाउं और इसे के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलाल इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार।